हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो स्टूडेंट, ये जो क्वेश्चन है ये algebraic expression से है, class 8 की मैथ की बुक से। इसमें हमें algebraic expressions को ऐड करना है। तो ये क्वेश्चन नंबर थ्री का थर्ड पार्ट है, एक्सरसाइज 9.1 का। तो इस वीडियो को अच्छे से देखिए अंत तक, ताकि आपको कुछ समझ में आए। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए बोला है कि ऐड द फॉलोइंग। ये क्वेश्चन नंबर थ्री का थर्ड पार्ट है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि इसके फोर्थ पार्ट, फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट के मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिए हैं, प्लेलिस्ट में आप जाकर के देख सकते हैं। ठीक है, प्लेलिस्ट आपको आई की आइकन में मिल जाएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री में हमसे पूछा गया कि भाई टू पी स्क्वायर क्यू है, two P square Q square minus three P Q plus four comma five plus seven P Q minus three P square Q square. तो दो एक्सप्रेशन है इसमें, इनको हमें ऐड करना है। तो फिर से मैं बता दूं कि भाई मैं पहले आपको कॉलम मेथड से बताऊंगा, फिर हॉरिजॉन्टल मेथड से बताऊंगा। आपको जो अच्छा लगता है आप वो करना चाहिए, हॉरिजॉन्टल करना अच्छा है कॉलम मेथड करना। तो जब मैं कॉलम मेथड से करूंगा, सोल्यूशन बाय कॉलम मेथड, तो यहाँ पर आप देखोगे कि ये एक्सप्रेशन आप सबसे पहले राइट कर लीजिए, जैसा है वैसे ही राइट कर लीजिए। पहला एक्सप्रेशन, पहला एक्सप्रेशन हमें जैसे मिलता है हमें वैसे राइट कर लेना चाहिए। तो हमें यहाँ पे मिला है two P square Q square minus three P Q plus four. अब जब दूसरा इक्वेशन इसके नीचे राइट करेंगे तो भाई हमें लाइक टर्म देखना होगा। लाइक टर्म वो होता है जिसके जो वेरिएबल होते हैं वो सेम सेम होती है और उनकी पावर सेम सेम होती है, नंबर से कोई ज़्यादा मतलब नहीं होता है। ठीक है, क्या क्या लाइक टर्म मतलब सेम वेरिएबल उनके सेम पावर। ठीक है, तो जैसे अब यहाँ पर देखो एक वेरिएबल p है, p के पावर टू है, एक वेरिएबल q है, q के पावर टू है। तो हमें ऐसा ही कुछ ढूंढना है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि p के पावर टू और q के पावर टू है, यानी कि minus three P square Q square इसका लाइक टर्म होगा। तो यहाँ पे राइट कर लेंगे माइनस साइन के साथ, जैसा है वैसे ही राइट कर लेंगे। अब हम देखेंगे कि भाई पी क्यू कहाँ पे आ रहा है। तो देखो भाई पी क्यू यहाँ पर आ रहा है, ये क्या है, प्लस सेवन पी क्यू। फिर आपका आया है कांस्टेंट टर्म, तो कांस्टेंट टर्म यहाँ पर है फाइव, मतलब आपको लाइक टर्म के नीचे ही लाइक टर्म लिखना है। अगर आप ये कर ले गए तो बाकी का काम आपके लिए आसान हो जाएगा। जैसे आप अगर ध्यान से देखो तो यहाँ पर पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर है, पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर है, तो जब टर्म सेम सेम है तो इनका एडिशन या सब्ट्रैक्शन हो जाएगा। साइन डिफरेंट है तो सब्ट्रैक्शन होगा। थ्री नंबर बड़ा है तो इसका साइन सबसे पहले माइनस आएगा। कितना आएगा, देखो थ्री नंबर बड़ा है तो इसका साइन माइनस आएगा। थ्री माइनस टू करेंगे तो वन, पी स्क्वायर और क्यू स्क्वायर। ठीक है, इतना समझ में आ गया।
यहाँ पे भी प्लस और माइनस है तो सेवन बड़ा है तो साइन पॉजिटिव आएगा और सेवन माइनस थ्री करेंगे तो फोर पी क्यू हो जाएगा। प्लस प्लस साइन है तो साइन प्लस का आएगा और ये एडिशन हो जाएगा 5 + 4 9। अब देखो यहाँ पर हम वन लिखते नहीं है क्योंकि आप वन मल्टीप्लाई करो तो आपको आंसर में वही मिलेगा। तो हमारा आंसर कितना आ गया, minus P square Q square plus four P Q plus nine. तो ये इसका हमारा कॉलम मेथड से आंसर हुआ। अब हम बाई हॉरिजॉन्टल मेथड से करते हैं। बाई हॉरिजॉन्टल मेथड, देखो मैं एक क्वेश्चन आपको दो मेथड से इसलिए बताता हूँ क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो हॉरिजॉन्टल मेथड से अच्छे होते हैं और कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कॉलम मेथड से अच्छे होते हैं। तो आपको जो अच्छा लगे आप वही करो। अब हॉरिजॉन्टल मेथड की बात होती है कि आपको एक लाइन में लिखना है, तो पहली जो इक्वेशन मिल रही है उसको लिख लीजिए, two P square Q square minus three P Q plus four, और इसको एक ब्रैकेट में करना है, साइन अगर ऐड कर रहे हैं तो एडिशन का आएगा। अगला लिख लीजिए five plus seven P Q minus three P square Q square, ठीक है। अब क्या करना है, हमें ब्रैकेट को ओपन करना है, तो ब्रैकेट को ओपन कर लेते हैं। तो ये आ जाएगा two P square Q square minus three P Q plus four. अब प्लस होने की वजह से अंदर के साइन चेंज नहीं होंगे, जैसे हैं वैसे ही रहेंगे। इसको मैं थोड़ा सीधा बना देता हूँ। अब ये फाइव है प्लस सेवन पी क्यू है और minus three P square Q square. Addition करते समय आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि एडिशन सिर्फ और सिर्फ लाइक टर, लाइक टर्म का होता है। तो देखो यहाँ पे पी स्क्वायर है और यहाँ पे क्यू स्क्वायर है, क्या ऐसा कहीं पर है क्या? तो देखो यहाँ पर है, तो इन दोनों को ऐड कर लेंगे या सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। इसका साइन प्लस है और इसका साइन माइनस है, तो बड़े का साइन लेते हैं तो बड़ा है थ्री, माइनस साइन आ गया, और three P Q square P square Q square में से two P square Q square minus करेंगे तो हमारे पास बचेगा एक पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर, एक हम लिखते नहीं है तो मतलब हमारे पास पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर बचेगा। अब यहाँ पर देखो दूसरा टर्म जो मिल रहा है हमें वो मिल रहा है पी क्यू, तो ऐसा कोई है? हाँ, पी क्यू वाला यहाँ पर है, तो ये minus three P Q plus seven P Q, seven बड़ा है तो साइन पॉजिटिव आ जाएगा, सेवन माइनस थ्री करेंगे तो फोर पी क्यू आ जाएगा। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब हम बढ़ते हैं नंबर की तरफ, तो हमारे पास सिर्फ ये रह गया फोर और फाइव, दोनों प्लस है तो 5 + 4 9 हो जाएगा। तो इस प्रकार से हॉरिजॉन्टल मेथड से हमारा ये आंसर आएगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो में कुछ समझ में आया होगा। अगर वीडियो समझ में आया है यार तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो, दोस्तों को शेयर कर लो। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके नहीं बताते हो कि वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, कमेंट करके बताया करो, उससे मुझे वीडियो को इम्प्रूवमेंट करने के लिए सुझाव मिलेगा, प्लस अच्छा भी लगेगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।